नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, आज हम यहाँ पर एक tribhuj ke तीनों antah konon ज्ञात करेंगे, जबकि उनके तीनों अंतः कोणों का अनुपात आपको दिया गया हो। तो इस प्रकार के प्रश्न को किस प्रकार से हल किया जाता है वो आज आप इस वीडियो में जानेंगे। ठीक है, तो देखिए, जब आपके पास अनुपात दिया जाता है और दूसरी बात ये होती है कि आपके पास अगर कोई त्रिभुज हो तो त्रिभुज के जो तीनों अंतः कोण हैं उनका जोड़ हमेशा कितना होता है, 180 होता है। तो पहला काम आपको क्या करना है कि इन अनुपातों के अकॉर्डिंग आपको कोण मान लेना है। तो माना tribhuj ke तीनों antah konon क्रमशः, क्रमशः का मतलब लगातार। अब दो अनुपात है तो इसको आप कह सकते हो दो एक्स, तीन एक्स और पाँच एक्स। तो क्रमशः टू एक्स, फिर हो जाएगा थ्री एक्स और फाइव एक्स। तो हमने इन तीनों को एक्स से गुणा कर दिया, अगर वाई से गुणा करते तो टू वाई, थ्री वाई और फाइव वाई हो जाता। अब यहाँ पर क्या होता है कि tribhuj ke तीनों antah konon ka yog, tribhuj ke antah konon ka yog या तीनों अंतः कोणों का योग एक ही बात है। तो tribhuj ke antah konon ka yog, एक जो त्रिभुज होता है उसमें तीन कोण होते हैं और तीनों अंतः कोणों का जोड़ हमेशा कितना होता है, वन एटी, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। अब यहाँ पर तीन कोण कौन कौन से, एक तो टू एक्स का, एक थ्री एक्स का और एक फाइव एक्स का। इनको हम जोड़ेंगे तो two x plus three x plus five x is equal to one eighty. अब ये सारे एक्स हैं, दो यहाँ, तीन यहाँ, पाँच यहाँ, तो कितने एक्स हो गए सारे के सारे प्लस के, तो पाँच और तीन आठ और दो दस, तो यहाँ पर हो गए दस एक्स। दस एक्स है ना वो किसके बराबर है, एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर है। तो एक्स किसके बराबर होगा, तो बीच में जो निशान है वो गुणा कर गुणा उधर जाएगा भाग में, तो एक्स की जो वैल्यू है ना वो मिलेगी आपको एक सौ अस्सी और बट्टे में आ जाएगा दस, जीरो से जीरो कटेगा, एक्स है ना उसकी वैल्यू आ जाएगी आपके पास एटीन डिग्री। कितनी आ जाएगी, एटीन डिग्री। अब हम यहाँ पर इसके तीनों कोण निकाल सकते हैं। अतः कोण, अब पहला जो कोण था वो था टू एक्स का, तो अतः आप यहाँ लिखो फर्स्ट कोण, पहला कोण बराबर टू एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी है एटीन डिग्री, तो एक्स वाली जगह आप एटीन रख देंगे यहाँ पर ऐसे, अठारह को दो से गुणा करेंगे तो अठारह दूनी छत्तीस, यानी पहला जो कोण है वो छत्तीस डिग्री का हो जाएगा। फिर इसी प्रकार से आप निकालेंगे इसका सेकंड कोण। अब सेकंड कोण निकालने के लिए सेकंड कोण का जो अनुपात वो तीन एक्स था, तो तीन एक्स तीन इंटू एक्स की जगह भी आप अट्ठारह रख देंगे तो अठारह तिया चौवन, ये हो जाएगा 54 डिग्री का। फिर आ जाएगा थर्ड कोण यानी तीसरा कोण। तीसरा जो कोण है उसका अनुपात बताया गया था यहाँ पर फाइव एक्स, तो फाइव की जगह फाइव और एक्स की जगह आएगा एटीन, अट्ठारह को पाँच से गुणा करेंगे तो नब्बे डिग्री। इनको आप आराम से जोड़ करके देख लीजिए, इन तीनों का जोड़ एक सौ अस्सी आएगा। छः और चार दस, एक हासिल वाली चार पाँच नौ नौ अट्ठारह, आ गया एक सौ अस्सी। तो त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का जोड़ कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है। तो आपका ये जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है। जब आपको अनुपात दिया जाए और आपसे कोण पूछे जाए तो बेटा वो कोण आप इस तरह से निकाल करके बता सकते हो। आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।